I gave you my heart.
Hey everyone, मैं हूँ रिया और स्वागत है आप सभी का आपके अपने YouTube channel fashion mantra with Riya में। सो, आज की इस क्लास में हम कवर करने वाले हैं part टू। जैसा कि पार्ट वन में मैंने आप सभी को बताया था कि हम जो सीम्स को है वो part टू में डिवाइड करेंगे, क्योंकि सीम्स जो हैं वो बहुत ज़्यादा नहीं लेकिन थोड़ी बहुत हैं, और बट मैं आपको अच्छे से समझाना चाहती हूँ, डिटेल्स में समझाना चाहती हूँ। सो इसीलिए वीडियो जो है थोड़ा सा लंबा हो जाता है और वो वीडियो अगर मैं उसमें ही कंटिन्यू करती तो वीडियो बहुत ज़्यादा लंबा हो जाता। तो चलिए बिना किसी टाइम को वेस्ट किए हुए आज की इस क्लास को करते हैं स्टार्ट। चैनल पर नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब करके ही जाइएगा, नोटिफिकेशन बेल भी हिट कर लीजिएगा साथ ही साथ, ताकि हर नए वीडियो की नोटिफिकेशंस मिले आपको। और चलिए फिर बिना किसी देरी के हो जाते हैं स्टार्ट। सो यहाँ पर हम आज सीखने वाले हैं कुछ नई नई सीम्स। सो सबसे पहले फैब्रिक को इस तरह से टू पार्ट में कट करेंगे और इसको इस तरह से हम दोनों पार्ट्स को आपस में जॉइन करने के लिए एक जो है प्लेन सीम लगाएंगे। जैसा कि मैंने लास्ट क्लास में भी आप सभी को समझाया था, कोई भी दो फैब्रिक को आपस में कनेक्ट करने के लिए हम जो भी सीम का यूज़ करते हैं वो प्लेन सीम होती है। सो इस तरह से हम सबसे पहले यहाँ पे अलाउंस लेते हुए फैब्रिक को जो है इस तरह से प्लेन सीम इसमें करेंगे और ये प्लेन सीम करने के बाद इसको इस तरह से हम फोल्ड कर देंगे। अब यहाँ पर हमें क्या करना है, यहाँ पे हमें टॉप सीम लगानी है। तो या तो ये टॉप सीम हम एकदम इसके किनारे से ले सकते हैं, ठीक है, जो कि हम लेने वाले हैं, और एक सीम हमें यहाँ पर देनी है। जो कपड़ा है उसको हमने एक साइड पर रख लिया है और जो है हमारा स्टिचिंग करेंगे हम इस पर अब। सो जो हमारा टॉप है सीम का पॉइंट, उस पर हमने स्टिच की है, जहाँ पे हमारी सीम लाइन एंड हो रही थी उसी पर हमने इस तरह से स्टिच किया। और अब हमने जो फैब्रिक है उसको एक साइड ही फोल्ड करके रखा है। जो हमारा पीछे का अलाउंस था उसको हमने एक साइड पर कर लिया है और उसी पर अब हम करने वाले हैं फिर से स्टिचिंग। सो इस तरह की जो सिलाई होती है वो की जाती है हार्ड फैब्रिक्स में, जो मोटे फैब्रिक्स होते हैं या फिर ऐसी फैब्रिक्स जिनकी सिलाई खुलने का हमें डर रहता है। सो उस तरह की सीम्स में इस तरह की जो है सीम्स का यूज किया जाता है।
सो जो भी हैवी फैब्रिक्स होते हैं वो आ, क्या उनकी सिलाई जो है वो खुले ना, इसके लिए इस सीम का यूज़ किया जाता है। अब हम इसको दूसरी तरह से करेंगे और इस सीम को हम बोलते हैं लेफ्ट सीम, ठीक है। सो एक तरीका इसको ये करने का है कि आप इस तरह से फैब्रिक को जो है मार्किंग कर लेंगे और जो अलाउंस है उसको आप अंदर की ओर मोड़ लेंगे, जैसा कि मैंने अभी आपको मोड़ के दिखाया, और इसके यहाँ पर आपको सिलाई लगानी है। सो इस तरह से हमने एक अलाउंस जो है हमारा उसको लिया है और उसको अंदर की ओर फोल्ड कर लिया है और इसके ऊपर से हम अब यहाँ पर एक सीम लगाएंगे। सो ये seams आपकी जब भी आप करें स्ट्रेट होनी चाहिए, नहीं आती है स्ट्रेट तो उन पर आप प्रैक्टिस करें। सो इस तरह से हमने यहाँ पर seams जो है वो लगा ली है और ये आप देख सकते हैं इसका फाइनल लुक। अब हम नेक्स्ट सीम सीखेंगे, उसमें हमें क्या करना है, इस तरह से हमें अलाउंस जो है वो ले लेना है फैब्रिक का और हमें उस अलाउंस को जो है मार्क कर लेना है अच्छे से। तो यहाँ पर भी हमने दो फैब्रिक के पार्ट लिए हैं, आप लोग देख सकते हैं वन एंड टू। और अब इस पे जो हमने मार्किंग की है उसी मार्किंग से हम इस पर एक सीम लगाएंगे। इसे हम लोग फ्रेंच सीम बोलते हैं। और ये जो है वो हमारे डेनिम्स जो होते हैं, हमारे जीन्स होते हैं, उसमें ये सीम की जाती है। आप लोग देखा होगा कभी भी आपको डेनिम में अंदर से आपको कोई भी अलाउंस देखने को नहीं मिलता, कोई भी एक्स्ट्रा फैब्रिक्स आपको देखने को नहीं मिलती। सो वहाँ पर जो है वो इसी फ्रेंच सीम का जो है वो यूज़ किया जाता है। सो यहाँ पर क्या करना होता है, जो हमारा अलाउंस होता है इसके दो पोर्शन थे, सो उसमें से हम एक पोर्शन को जो है वो कट करके रिमूव कर देते हैं। जैसा कि यहाँ पे आप देख रहे हैं ना, यहाँ पे जो हमारा अलाउंस है वो टू पार्ट्स में है, एक लेफ़्ट और एक राइट में। सो इसमें से एक अलाउंस को इसको हम कट करके रिमूव कर देंगे। सो इससे क्या होगा, जो हमारा फैब्रिक होता है, जैसे डेनिम हमारा हैवी फैब्रिक है, उसमें अगर हम इस तरह से फोल्ड करेंगे दोनों अलाउंस के साथ तो बहुत ज़्यादा हैवी हो जाएगा। सो इसको हम क्या करते हैं, एक अलाउंस इसका कट कर देते हैं और इस तरह से इसको फिनिशिंग देते हुए इसको फोल्ड करने के साथ ही इसको क्या करते हैं, इसी साइड की ओर हम टर्न कर देंगे कुछ इस तरह से, और फिर हम इसके ऊपर एक टॉप स्टिच कर देते हैं। सो इससे क्या होता है, हमारे फैब्रिक में फिनिशिंग आ जाती है।
और हमारा कपड़ा जो है वो मजबूत भी हो जाता है। सो जितने भी डेनिम्स होंगे आपके पास, अगर अभी तक आप लोगों ने ध्यान नहीं दिया तो अब आप उठा कर देखेंगे तो उनमें क्या होता है, यही सीम हो की जाती है। सो इससे क्या होता है, जो हमारे डेनिम्स होते हैं एक तरह से मजबूत हो जाते हैं और दूसरी तरह से क्या होता है कि उनमें जो भी seams हमारी लगी होती हैं वो कभी भी उनकी वजह से एक्स्ट्रा धागे या कुछ भी अनफिनिश्ड हमको जीन्स में या हमारे डेनिम्स में लुक नहीं आता है। सो, इस तरह से हमारी जो फ्रेंच सीम है वो बनके तैयार है। अब यहाँ पर नेक्स्ट सीम है जो उसमें क्या होता है, जो हमारे कुछ हमने जो अभी भी हम ब्रांडेड कपड़े ख़रीदते हैं तो आपने देखा होगा उनमें अंदर से धागे वगैरह नहीं निकलते हैं, या फिर आप किसी अच्छे बुटीक से स्टिच करवाते हैं तो वहाँ पे क्या होता है कि इस तरह से फिनिश करके स्टिचिंग की जाती है कि हमारा जो इस तरह का जो कपड़े की जो इनर में जो हमारा अलाउंस छूटा होता है वो नहीं दिखता, उसको हाइड कर दिया जाता है। तो उसको हाइड करने के लिए क्या करते हैं, प्लेन सीम लगाते हैं और उसको इस तरह से जो उसको पहले हम फ्रंट साइड से लगाते हैं, यानी जो भी हमारे कपड़ा का फ्रंट साइड है उससे हम इस तरह की एक प्लेन सीम लगाते हैं और फिर उसको बैक से इस तरह से फिनिश लुक दे देते हैं। जो भी हमारे कपड़े का फ्रंट लुक होगा, यानी कि जो भी हमारे कपड़े का फ्रंट पार्ट है उसको हम करेंगे फ्रंट से ही स्टिच और उसको बैक पे इस तरह से पलट के क्या करेंगे, इस तरह से सिलाई लगा देंगे। सो उससे क्या होगा, जो हमारा बैक पार्ट है उसमें भी एकदम फिनिश लुक आएगा और जो फ्रंट पार्ट है उसमें भी हमारा फिनिश लुक रहेगा। सो हमारे फ्रंट और बैक दोनों ही बहुत ही साफ़ सुथरे रहते हैं, कोई भी कहीं से धागा नहीं निकल रहा होता है और आपका क्लाइंट जो है वो एकदम आपसे हैप्पी हो जाता है कि कितनी सुंदरता से इन्होंने हमारे कपड़े की जो है स्टिचिंग की है और हमें कहीं से भी कोई भी धागा नहीं निकल रहा है और एकदम फाइन लुक आ रहा है। सो इस तरह से कपड़े में मजबूती भी आती है आपकी और आपका जो कस्टमर है वो भी हैप्पी हो जाता है इस तरह की seams को देखकर। ये बहुत ही इजी सिलाई होती है और इसका लुक जो है वो बहुत ही खूबसूरत आता है। अब हम यहाँ पर नेक्स्ट सीम की बात करते हैं। उसमें क्या करते हैं, हम इस तरह से कपड़े को जो है फोल्ड करते हैं इस तरह से, और जो इसका टॉप पार्ट है उस पर हम करते हैं स्टिचिंग और जो बॉटम पार्ट होता है उस पर हम करते हैं हेमिंग। सो, सबसे पहले हमने क्या करना है, जो हमारा टॉप पार्ट है उसको इस तरह से एक बार और इस तरह से दो बार, दो बार उसको फोल्ड कर लेना है, यानी टोटल अलाउंस जो हम वन इंच का लेते हैं उसका ये यूज़ होता है। ठीक है, इस तरह से हमने हैंड प्रेसिंग करके कपड़े को स्ट्रेट कर लिया और अब हम इस पर करेंगे स्टिचिंग। सो इसमें क्या करेंगे हम, जो हमारा फैब्रिक का टॉप पार्ट होता है इस पर स्टिचिंग कर लेते हैं। सो ये जो स्टिचिंग इसमें करते हैं हम, जो भी इस पर सिलाई हमने चलाई है, अगर हम चाहें तो उसको बाद में हटा भी सकते हैं। ये एक तरह से हमें हेमिंग में हेल्प करने के लिए ये जो है टॉप स्टिच लगाई जाती है और इसका जो बॉटम पार्ट होता है उसमें हम यहाँ पर जो है वो हेमिंग कर लेते हैं और उसके बाद जो है जो हमने अभी धागा चलाया यानी जो सिलाई की है उसको हम क्या करते हैं, हटा देते हैं। सो ये जो हमारा थ्रेड वर्क है इसको हम हटा देंगे और इसमें जो है हम हेमिंग कर लेंगे। सो यहाँ पर आप लोग देख सकते हैं इसमें हेमिंग कर दी है और ये कुछ इस तरह से फ्रंट और बैक का इसका लुक जो है वो आ रहा है। सो होपफुली आज की ये क्लास आप सभी के लिए हेल्पफुल रही हो। मिलती हूँ नेक्स्ट क्लास में, तब तक के लिए take care, bye bye. Don't forget subscribe, like, share and comment. Thanks for watching.